मंच पर उपस्थित तिब्बत के प्रधानमंत्री श्री लोबसंग सांगे, जिन्हें आदर्श मुख्यमंत्री का पुरस्कार क्यों दिया गया ये बताने की आवश्यकता ही नहीं है। जिनका कार्य बोलता है, जिनका काम बोलता है, जिनका विजन बोलता है, और देश में जिस प्रकार से मध्य प्रदेश को उन्होंने प्रस्तापित किया है, मैं ऐसा मानता हूं कि मेरे जैसे जो नए मुख्यमंत्री है इनके लिए एक आदर्श मुख्यमंत्री के रूप में जिनको मैं देखता हूं, ऐसे मेरे बड़े भाई आदरणीय शिवराज सिंह चौहान जी, डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर जी, डॉक्टर विजय भाटकर जी, श्री अभय फिरोदिया जी, डॉक्टर विश्वनाथ कराड़ जी, श्री राहुल कराड़ जी, श्री शैलजाकांत मिश्रा जी, हमारे छात्र नेता स्मृति संधा, शाश्वत शुक्ल, मंचासीन सभी महानुभाव और यहाँ उपस्थित सभी बहनों और भाइयों, मैं आज सिंदखेड़ राजा गया था और वहाँ पर मैंने आई जिजाऊ को नमन किया और उनसे इतना ही आशीर्वाद मांगा कि जिस प्रकार से छत्रपति शिवाजी महाराज ने देश ही नहीं तो दुनिया में एक आदर्श राजा के रूप में काम किया, मैं तो छत्रपति शिवाजी महाराज के चरणों का सेवक हूं और इसलिए उन्हीं के मार्ग पर चलने का आशीष मां तू मुझे दे, ये आशीष मैं लेकर सीधा वहां से यहां आया। यहां आते समय चूंकि यहाँ की जो एयर स्पेस है उसमें हमारे फाइटर, अ, विमान उड़, उड़ रहे थे और इसलिए कुछ देर मुझे ऊपर में घूमना पड़ा और इसलिए मुझे यहाँ आने में विलंब हुआ। मैं शिवराज जी से माफ़ी मांगता हूँ। सच तो यह है कि शिवराज जी, अ, मध्य प्रदेश से यहाँ आए तो उनसे पहले मैंने यहाँ पर आकर उनका स्वागत करना चाहिए था, पर मैं नहीं आ पाया। पर मुझे विश्वास है कि, अ, अपने छोटे भाई की अड़चन को वो समझेंगे। आज, आज मैं नमन करना चाहता हूं स्वामी विवेकानंद जी को। स्वामी विवेकानंद जी जिन्होंने सच में हमारे देश के युवाओं के सामने क्या चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों को समझा और केवल चुनौतियों को समझा नहीं तो उन चुनौतियों से लड़कर इस देश को सर्वोच्च परमोच्च शिखर पर ले जाने का रास्ता स्वामी विवेकानंद जी ने हमको दिखाया और इसीलिए मैं स्वामी विवेकानंद जी को भी बहुत बहुत यहाँ पर नमन करता हूँ। दोस्तों, अभी अभी शिवराज जी बता रहे थे कि किस प्रकार से मध्य प्रदेश को उन्होंने बदला है और मैं ये मानता हूं कि आज देश के अंदर एक बहुत ही स्वस्थ इस प्रकार की स्पर्धा, एक बहुत स्वस्थ स्पर्धा चालू हुई है अपने अपने राज्य को आगे ले जाने की। और मैं ये मानता हूं कि एक प्रकार से राज्य में कार्य करते हुए आज शिवराज जी ये कार्य क्यों कर पाए, क्योंकि जिस समय एक मुख्यमंत्री काम करते समय मन में ये रखता है कि इस राज्य की जिम्मेदारी मुझे दी है, मैं राज्य का राजा नहीं हूं, मैं राज्य का सेवक हूं और इस राज्य की सेवा करना ये मेरी जिम्मेवारी है। और इस जिम्मेवारी के साथ जब व्यक्ति काम करना शुरू करता है तो फिर काम करने के लिए किसी का इंतजार नहीं करना पड़ता, फाइल किसी के लिए रोकनी नहीं पड़ती, कोई आए और हाथ मिलाए ये देखना नहीं पड़ता, सीधे फाइलें चल पड़ती है और काम आगे बढ़ता है। और मैं ये आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि जिस प्रकार से शिवराज जी ने मध्य प्रदेश को एक परिवर्तन दिया, एक अच्छे राज्य का दर्जा दिया और जिस प्रकार से मध्य प्रदेश को आज उन्होंने आदर्श राज्य के रूप में प्रस्तापित किया, विश्वास रखिए अब महाराष्ट्र भी पीछे नहीं रहेगा, महाराष्ट्र भी आगे जाएगा। शिवराज जी, मैंने पहला काम यही किया कि भ्रष्टाचारियों के साथ लड़ाई शुरू कर दी और पिछले हफ्ते महाराष्ट्र के जो सबसे महाभ्रष्ट आठ अधिकारी है उनकी संपत्ति जब्त करने की कार्रवाई शुरू कर दी। 200 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्ती की कार्रवाई हमने शुरू कर दी है। मैं ऐसा मानता हूं कि आज देश के अंदर जिस प्रकार से मोदी जी की सरकार के आने के बाद एक प्रामाणिकता का वातावरण तैयार हुआ है, प्रामाणिकता के साथ हम राज्य को, देश को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे विश्वास है इस प्रामाणिकता के साथ अगर हम प्रामाणिकता, विकास और विश्वास की राजनीति करेंगे तो देश पीछे रह नहीं सकता, ये देश आगे जाएगा और 2020 में इस देश को दुनिया का सिरमौर बनाने का जो सपना हमने देखा है उस सपने को हम पूरा कर पाएंगे।
आज एक बहुत बड़ी चुनौती हमारे सामने है। आज हमारे पास युवा शक्ति बहुत बड़े पैमाने पर है। आज इस देश में एक डेमोग्राफिक डिविडेंड है। आज देश की 50 प्रतिशत जनसंख्या 25 साल से नीचे है, पैंसठ प्रतिशत जनसंख्या 35 साल से नीचे है। पूरे तरीके से युवा शक्ति से कूट कूट कर भरा हुआ हमारा देश है। लेकिन केवल युवा शक्ति हमारे पास है, इसके भरोसे इस देश को हम आगे नहीं ले जा सकते जब तक इस युवा शक्ति को मानव संसाधन में हम परिवर्तित नहीं करते, जब तक इस युवा शक्ति को शिक्षा, प्रशिक्षा और रोजगार के आधार पर मानव संसाधन में हम विकसित नहीं करते, तब तक इस देश को जिस परमोच्च शिखर पर ले जाने का सपना हम देख रहे हैं वो सपना पूरा नहीं हो सकता। और इसलिए मैं ये मानता हूं कि आज देश के सामने सबसे बड़ी चुनौती अगर कोई होगी तो जो युवा शक्ति देश में है उस युवा शक्ति को एक राह दिखाने की, उसको शिक्षा देने की, उसको कौशल्य प्रशिक्षित करने की और उसको रोजगार देने की। मुझे विश्वास है कि इस देश की युवा शक्ति में वो ताकत है कि जिस ताकत के भरोसे इस देश को वो परिवर्तित कर सकती है। मैं एक ही चीज केवल यहां पर कहना चाहता हूं दोस्तों, स्वामी विवेकानंद जी का हम नाम लेते हैं और स्वामी विवेकानंद जी ने हमको राह दिखाई और स्वामी विवेकानंद जी ने हमें राष्ट्रभक्त बनने को कहा और राष्ट्रभक्ति की परिभाषा उन्होंने बताई। जिस समय मद्रास की यूनिवर्सिटी में स्वामी विवेकानंद जी गए और वहां पर भाषण करते समय स्वामी विवेकानंद जी ने वहां पर छात्रों को यह कहा कि क्या आप राष्ट्रभक्त हो? तो सारे छात्रों ने कहा हम राष्ट्रभक्त हैं। तो उन्होंने कहा अगर आप राष्ट्रभक्त हो तो आप क्या करते हो देश के लिए? तो कोई कुछ कह नहीं पाया। तब स्वामी जी ने उनसे कहा कि देश की स्वतंत्रता के लिए लड़ना ये तो राष्ट्रभक्ति है ही, सीमा पर देश को बचाने के लिए लड़ना ये भी राष्ट्रभक्ति है। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने कहा मैं राष्ट्रभक्ति की तीन सीढ़ियां आपको बताना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि देश की जो अवस्था है, देश में जो गरीबी है, भूखमरी है, बीमारी है, अंधश्रद्धा है, जाति व्यवस्था है, समाज का एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को प्रताड़ित करता है, क्या इस व्यवस्था को देखकर कभी आप द्रवित होते हो? और स्वामी जी ने कहा कभी आप द्रवित होते हो, रात को सो नहीं पाते, अचानक उठ जाते हो और देश की तस्वीर देखकर आपकी आंखों में आंसू आते हैं। तो उन्होंने कहा देशभक्ति की पहली सीढ़ी आपने पार कर दी। फिर उन्होंने कहा कि केवल द्रवित होकर नहीं चलेगा, देश की अवस्था को देखकर रात में आपको नींद नहीं आती और रात में कभी आप जागते हो और जागकर कहते हो कि नहीं, देश की अवस्था को बदलना चाहिए और देश की अवस्था को बदलने का काम मैं करूंगा। देश की अवस्था को बदलने का विचार आपके मन में आता है, इस परिस्थिति को बदलने का विचार आपके मन में आता है।
मैं अपने छोटे भाई देवेंद्र जी से माफी मांग रहा हूं इस बात के लिए कि सवा सात बजे यहाँ का वो बंद हो जाता है एयरपोर्ट, मैं जाऊँ नहीं, जा नहीं पाऊंगा मेरे भाई, तो बड़े भाई को माफ कर देना और तुम खूब बोलना और खूब अच्छा काम करना। मेरी शुभकामनाएं, मेरी बधाई, मेरी बधाइयाँ और आशीर्वाद भी।
Thank you. जरूर एक बार जोरदार तालियां शिवराज जी के लिए हम लोग बताएं। सभी भांजे भांजियों को मामा वापस मिलने आएंगे, चिंता मत करो, हम वापस बुलाएंगे। और स्वामी जी ने यह कहा कि आप अचानक उठ जाते हो और आपका मन द्रवित होता है और आपको यह लगता है कि इस परिस्थिति को बदलने की कोई योजना बनानी चाहिए, मैं इस परिस्थिति को बदलना चाहता हूं। अगर आपके मन में यह आता है कि मैं कुछ करना चाहता हूं, तो आप देशभक्ति की दूसरी सीढ़ी चढ़ गए। और स्वामी जी ने यह कहा कि जिस समय आपके मन में ये भावना आती है कि मेरे देश की दरिद्रता, मेरे देश की अंधश्रद्धा, मेरे देश की भूखमरी, मेरे देश की बीमारी, मेरे देश की जाति व्यवस्था को बदलने का की आवश्यकता है, आपको लगता है कि मैं कुछ करना चाहता हूं, आप कोई कार्य योजना बनाते हैं और कितनी भी छोटी योजना क्यों ना हो, जिस समय देश को परिवर्तित करने के लिए छोटा से छोटा काम आप हाथ में लेते हो, उस समय सही मायनों में आप देशभक्त बनते हो। मैं ऐसा मानता हूं आज इस प्रकार के देशभक्ति की आवश्यकता है। सीमा पर लड़ने वाले हमारे जवान मुस्तैदी से सीमा पर तैनात है और बड़ी हिम्मत के साथ सीमाओं को संभाल रहे हैं। देश में स्वराज्य मिल चुका है, स्वराज्य मिलने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आज आवश्यकता किस बात की है? देश में स्वराज्य तो मिला है लेकिन सुराज्य नहीं मिला। देश में शासन तो आया है लेकिन सुशासन नहीं आया, और इसलिए इस सुराज्य को और इस सुशासन को लाने के लिए मैं कुछ न कुछ करूंगा, मैं कोई ना कोई व्यवस्था में परिवर्तन करने की कोशिश करूंगा। ये विश्वास जिस समय हमारे मन में जागेगा उस समय सही मायने में हम लोग राष्ट्रभक्त कहलाएंगे। स्वामी विवेकानंद जी हमेशा ये कहते थे कि जिसको कोई ध्येय नहीं है ऐसा व्यक्ति केवल चलती फिरती राश लाश है, वो आदमी नहीं हो सकता, वो आदमी नहीं है, वो चलती फिरती लाश है। और इसलिए हर व्यक्ति को कोई ना कोई ध्येय होना चाहिए। लेकिन स्वामी विवेकानंद ये भी कहते थे कि हमारा ध्येय क्या है ये भी हमें समझना चाहिए। मुझे इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, पॉलिटिशियन बनना है, लॉयर बनना है, ये ध्येय नहीं हो सकता।
ये ध्येय कभी भी नहीं हो सकता। ध्येय ये हो सकता है कि मैं इंजीनियर बनूंगा, उसके बाद देश की सेवा में मैं क्या करूंगा, एक सामान्य व्यक्ति के जीवन में क्या परिवर्तन करूंगा। मुझे नेता बनना है, विधायक बनना है, मंत्री बनना है, मुख्यमंत्री बनना है, ये ध्येय नहीं हो सकता। ये तो केवल माध्यम है, उपकरण है। जिस समय ये हमको लगेगा कि मैं मुख्यमंत्री इसलिए बनना चाहता हूं कि मेरे राज्य में बसने वाले 11 करोड़ 20 लाख लोगों के जीवन में मुझे परिवर्तन करना है और उसके लिए मैं मुख्यमंत्री बनना चाहता हूं, तब ध्येय से प्रेरित होकर आप काम करते हो। और इसलिए दोस्तों, मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूं कि ये राष्ट्रभक्ति, ये देशभक्ति अगर हमारे मन में हमको जीवित रखनी है तो आप में से हर व्यक्ति में ये क्षमता है कि आप समाज को परिवर्तित कर सकते हो, आप देश को परिवर्तित कर सकते हो। और समाज और देश को अगर परिवर्तित करना है तो उसके लिए हमको भी हमारा ध्येय स्थापित करना पड़ेगा, हमको भी ये तय करना पड़ेगा। जिस समाज ने व्यवस्थाएं खड़ी की, आज हम पढ़ पाते हैं क्योंकि समाज में से कोई व्यक्ति आकर एक कॉलेज खड़ा करता है, एक स्कूल खड़ा करता है। आज कराड़ जी ने यहाँ एमआईटी खड़ी की तो अनेक लोगों को यहाँ पर शिक्षा की व्यवस्था हुई। तो समाज व्यवस्थाएं खड़ी करता है तो हमको पढ़ने को मिलता है, समाज व्यवस्थाएं खड़ी करता है तो हमको रोजगार मिलता है, समाज व्यवस्थाएं खड़ी करता है तो हमको जीवन यापन के अनेक साधन मिलते हैं। तो समाज जब व्यवस्थाएं खड़ी करके हमको समाज में जीने का अधिकार देता है तो कोई ना कोई अधिकार जब हम पा लेते हैं तो उस समाज को वापस करने की इच्छा हमारे मन में तैयार क्यों नहीं होती? हम क्यों केवल अपने तक सीमित होते? हम क्यों इतने सेल्फ सेंटर्ड हो जाते हैं? मैं, मेरा परिवार, मेरे परिवार के आगे मुझे कुछ दिखाई क्यों नहीं पड़ता? और इसलिए आज ये संकल्प करने की आवश्यकता है कि स्वामी विवेकानंद जी ने जिस भारत की संकल्पना की उस भारत को हम पूरा कर सकते हैं। युवा शक्ति हमारे पास है। इस युवा शक्ति को मानव संसाधन में परिवर्तित करने के लिए मोदी जी ने स्किल इंडिया का नारा दिया है, मेक इन इंडिया का नारा दिया है। ये जरूर होगा, लेकिन ये होते समय हमारे मन में समाज को वापस करने की भावना जब हम जागृत करेंगे तभी समाज के अंदर हम कोई ना कोई परिवर्तन कर पाएंगे। और जिस समय मेरे साथ-साथ मैं समाज का भी विचार करता हूं, मेरे साथ-साथ मैं देश का भी विचार करता हूं, ये सारे विचार एक साथ जब हमारे मन में समाहित हो गए तो मैं आपको कहना चाहता हूं, भारत को परिवर्तित होने के लिए 10 साल की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, 5 साल में परिवर्तित भारत और विश्व का सिरमौर भारत हम देख पाएंगे। मैं यहां पर अभिनंदन करना चाहता हूं छात्र संसद का। एक ऐसा प्लेटफॉर्म छात्र संसद ने उपलब्ध कराया कि जिसके चलते इस तरुणाई के मन और मस्तिष्क में क्या चल रहा है ये दुनिया के सामने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आता है। आपकी आशाएं, आकांक्षाएं, अपेक्षाएं ये रिजोल्यूशन के माध्यम से यहां पर आती है। और मैं आपको विश्वास देता हूं, जो रिजोल्यूशंस आपने यहां पर पास किए हैं उसमें कुछ अपेक्षाएं आपने की है। आपने अपेक्षा की है पॉलिटिकल पार्टी से मैं निश्चित रूप से आपको कहना चाहता हूं कि आपके अपेक्षा अनुरूप हमारी व्यवस्था काम करे, इस प्रकार का प्रयत्न हम करेंगे। आपने अपेक्षा की है कि जिस प्रकार से संसद में, जिस प्रकार से विधानसभा में कामकाज चलता है, वो कामकाज और जनता विमुख हो, निश्चित रूप से उसी प्रकार से हम कामकाज चलाएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात आपने जो कही है वो बात यह है कि बैक टू बेसिक्स। आज भी अगर हम लोग बड़ी-बड़ी बातें कर ले और बड़ी-बड़ी बातें करते समय आम आदमी को रोटी, कपड़ा और मकान नहीं दे पाए, आज भी बिजली, पानी, सड़क नहीं दे पाए, तो ये सारी बातें किस काम की। और इसलिए जब तक ये बेसिक चीजें, छोटी-छोटी चीजें आम आदमी को, आखिरी आदमी को हम नहीं देते, तब तक हमारे लोकतंत्र के ऊपर उस आम आदमी का विश्वास नहीं बैठ सकता। और मैं विश्वास के साथ कहता हूं, आने वाले पांच वर्षों में इस महाराष्ट्र के अंदर रोटी, कपड़ा, मकान, बिजली, पानी, सड़क, इसका एक भी प्रश्न हम नहीं रखेंगे। आखिरी आदमी तक, आखिरी आदमी तक ये चीजें हम पहुंचाने का प्रयास करेंगे। मैं आपको आज इस माध्यम से इतना ही कहना चाहता हूं कि एक प्रकार से आप लोगों ने संकल्प किया है, लेकिन क्या केवल रिजोल्यूशन करके हम लोग अपने कार्यभार से मुक्त हो सकते हैं? देखिए, ये जो हमारे डेमोक्रेसी है, हमारा लोकतंत्र है, ये लोकतंत्र पार्टिसिपेटरी प्रोसेस है। लोकतंत्र में कुछ लोगों को हमने जिम्मेदारी दे दी, अब वो करते रहे और नहीं करे तो हम उनको गाली देंगे, इसके भरोसे नहीं होता। आज मोदी जी ने जब नारा दिया स्वच्छ भारत का, तो एक बात मोदी जी ने कही, मोदी जी ने यह कहा कि स्वच्छ भारत अगर हमको करना है तो हमारे हर भारतीय को अगर ये लगता है कि कुछ कर्मचारी सफाई करते रहेंगे और सवा सौ करोड़ भारतीय कचरा करते रहेंगे, कूड़ा करते रहेंगे, तो भारत कभी साफ नहीं हो सकता। अगर स्वच्छ भारत करना है तो इन कर्मचारियों के साथ-साथ हर भारतीय को भी उसमें सहभागी होना पड़ेगा। लोकतंत्र ये सहभागिता की प्रोसेस है, ये पार्टिसिपेटरी प्रोसेस है। और लोकतंत्र के अंदर हमारा जो पार्टिसिपेशन है केवल मतदान के आधार पर नहीं, तो मतदान के आधार पर तो हम सरकारें चुनते हैं, लेकिन सरकारी जो कार्यक्रम है वो कार्यक्रम ठीक से लागू होते हैं या नहीं होते, ये देखना भी हमारी जिम्मेदारी है। अगर नहीं होते तो उसकी शिकायत करना भी हमारी जिम्मेदारी है, और अगर उन शिकायतों को सरकार नहीं सुनती तो उस सरकार को बदलना ये भी हमारी जिम्मेदारी है। जब तक हम लोकतंत्र के सजग पहरी नहीं बनेंगे, मैं तो कभी-कभी मजाक में ऐसा कहता हूं कि प्रभु श्री कृष्ण ने हमारे <clears throat> थोड़ा सा भारतीयों का एक प्रकार से <clears throat> नुकसान कर दिया। मैं मजाक में कहता हूं, उसको यथार्थ में मत लीजिए। क्या कहा प्रभु श्री कृष्ण ने? यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। मतलब जब जब समाज के ऊपर, धर्म के ऊपर, राष्ट्र के ऊपर संकट आएगा, तब तब मैं जन्म लूंगा।
अब हम लोगों को यह सच लगा और हम बैठे कि समाज के ऊपर, राष्ट्र के ऊपर और धर्म के ऊपर जब जब संकट आएगा तो श्री कृष्ण तो जन्म लेने ही वाले हैं। हमारी आवश्यकता क्या है? हम तो अपने स्वार्थ में अपना जीवन व्यतीत करें। प्रभु श्री कृष्ण ने जिस आने की बात कही है वो श्री कृष्ण खुद जन्म लेकर नहीं आएंगे। श्री कृष्ण जी ने यह कहा है कि जब तक समाज के ऊपर, जब जब समाज के ऊपर इस प्रकार से कोई ना कोई विपदा आती है, उस समय अपने भीतर के श्री कृष्ण को जागृत कीजिए और अपने भीतर के श्री कृष्ण को जागृत करके संभवामी युगे युगे, वो संभवामी युगे युगे आप बनिए और उस विपदा का सामना कीजिए। और इसलिए मैं आपसे इतना ही निवेदन करता हूं कि देश की हालत को बदलने की शक्ति आप में, ताकत आप में, विश्वास आप में, उस विश्वास के साथ आप सभी लोग अगर खड़े हो जाएंगे तो मैं ये मानता हूं कि इस देश को कोई भी पीछे नहीं ले जा सकता। मैं महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री इस नाते आपको इतना ही कहना चाहता हूं, मैं भी युवा हूं और युवाओं के भावनाओं को समझता हूं, युवाओं की भावनाओं को जानता हूं और इसलिए इस महाराष्ट्र के अंदर आने वाले दिनों में, यस, मुझे उन्होंने पूछा है कि प्रश्न उत्तर भी हो सकते हैं क्या, इसका मतलब भाषण जरा कम करो और प्रश्न ज्यादा ज्यादा लो। और इसलिए मैं आपको इतना ही विश्वास दिलाता हूं, देश बदलेगा, महाराष्ट्र बदलेगा। आज महाराष्ट्र में हमने मेक इन महाराष्ट्र की शुरुआत की है और मेक इन महाराष्ट्र की शुरुआत करने के बाद सबसे पहला काम क्या किया? ईज इन डूइंग बिजनेस। इस महाराष्ट्र में अगर आप एक इंडस्ट्री लगाना चाहते हो तो छिहत्तर परमिशन लेनी पड़ती है एमआईडीसी के अंदर और उससे ज्यादा परमिशन लेनी पड़ती है बाहर। मैंने कहा इतनी परमिशन की आवश्यकता क्या है? मैंने सारे अधिकारियों को बुलाया और कहा ये छिहत्तर परमिशन क्यों है भाई, इसको पच्चीस प्रतिशत पर लाओ। और अब सीधा उसको हम पच्चीस परमिशन पर ला रहे हैं, सिंगल IT platform पर ला रहे हैं। और एक व्यक्ति जिस समय अप्लाई करेगा एक महीने के भीतर ये सारी परमिशंस उसको मिलेगी। आज ये अवस्था है महाराष्ट्र में जो इंडस्ट्री लगाना चाहता है तीन साल तक उसको परमिशन ही नहीं मिलती। हम इस प्रकार की व्यवस्था तैयार कर रहे हैं कि उसको एक महीने से लेकर तीन महीने में सारी परमिशंस मिलेगी और अगर परमिशंस मिलेगी, यहाँ का गवर्नेंस सुधरेगा तो महाराष्ट्र जैसा तो दूसरा कोई राज्य नहीं है। यहाँ का गवर्नेंस अगर ठीक होगा तो दुनिया के सारी इंडस्ट्री इस महाराष्ट्र में आएगी और महाराष्ट्र के लोगों को निश्चित रूप से रोजगार मिलेगा। आज खेती के लिए हमारे शिवराज जी ने कहा, जिस प्रकार से आज हमारे किसानों की अवस्था है, मैं ऐसा मानता हूं राज्यकर्ता के रूप में ये मेरे लिए सबसे शर्म की बात अगर कोई होगी तो आज भी महाराष्ट्र में किसान को आत्महत्या करनी पड़ती है। इससे बड़ी शर्म की बात राज्यकर्ताओं के लिए कोई नहीं हो सकती।
लेकिन ये किसान आत्महत्या क्यों करता है? वो आत्महत्या इसलिए करता है कि न उसकी खेती को पानी मिला है, न उसको बिजली मिली है, न वो कोई वहां पर फसल ले सकता है। एक फसल अगर वो लेता है और कभी बारिश गिरती है, कभी सूखा पड़ता है, उसकी फसल समाप्त हो जाती है। कर्जा मांगने वाले उसके घर पर आते हैं, कर्जा वापस कर नहीं पाता और इसलिए एक दिन निराश होकर वो आत्महत्या करता है। हमने ये तय किया कि केवल किसान की आत्महत्या के बाद उसको एक लाख रुपए हम दे दे, इससे नहीं हो पाएगा। एक जान की कीमत एक लाख रुपए से कभी वापस नहीं आ सकती। और इसलिए हमने ये तय किया कि महाराष्ट्र की इस अवस्था को बदलना है। और इसलिए महाराष्ट्र में जो अकाल पीड़ित गांव है, बीस हजार गांव ऐसे हैं जिनमें लगातार अकाल पड़ता है। हमने ये तय किया इन बीस हजार गांवों का अकाल हम समाप्त करेंगे और बहुत महत्वाकांक्षी योजना हमने हाथ में ली। और मैं विश्वास के साथ कहता हूं, पहले एक साल में महाराष्ट्र के पांच हजार गांवों को अकाल मुक्त करने का संकल्प हमने लिया है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि एक साल में पांच हजार गांवों को अकाल से हम मुक्ति देंगे और आने वाले दिनों में बीस हजार गांवों को अकाल से मुक्ति देंगे। किसान के खेत को पानी मिलेगा, किसान को बिजली मिलेगी, तो कोई किसान आत्महत्या नहीं करेगा। हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, उत्पादकता बढ़ेगी, किसान को दाम मिलेगा और किसान भी शान से रहेगा। ये परिवर्तन महाराष्ट्र में आने वाले दिनों में आपको देखने को मिलेगा। और इसलिए आपसे भी निवेदन करता हूं कि आप जब वापस जाएं तो किसान भाइयों को ये कहे कि सरकार बदली है और सरकार ऐसी व्यवस्थाएं खड़ी करना चाहती है कि जिन व्यवस्थाओं के चलते आपको सम्मान से जीने का अधिकार मिलेगा। निराशा का दौर है, लेकिन दौर बदल रहा है, एक नई आभा है, एक नई सुबह है। इस नई सुबह का आप भी आगाज कीजिए और किसान भाइयों को आप भी बताइए, उनकी निराशा को दूर करने का प्रयास कीजिए और निश्चित रूप से ये परिवर्तन होगा। दोस्तों, आज मैं इस मौके पर इस भारतीय छात्र संसद का संसद का बहुत बहुत अभिनंदन करना चाहता हूं, आप सभी का अभिनंदन करना चाहता हूं। और जिस विश्वास के साथ आपने यहां पर ये सारे के सारे प्रस्ताव पारित किए हैं, उसी विश्वास के साथ इन प्रस्ताव के ऊपर सरकार रिस्पॉन्ड करेगी, सरकार प्रतिसाद देगी, इतना ही आज के मौके पर कहता हूं। और फिर एक बार मैं आयोजकों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
बहुत बहुत धन्यवाद। और अब आपके सवालों का वक्त है और सवालों से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ भारतीय छात्र संसद में तमाम श्रोताओं के साथ गिरीश बापट जी और माननीय दिलीप कांबले जी भी मौजूद हैं। हम भारतीय छात्र संसद के मंच से आप दोनों महानुभावों का यहाँ पर स्वागत अभिनंदन करते हैं तालियों के साथ। पहला सवाल पोडियम नंबर एक से left hand side Vishnu Gupta अपना सवाल पूछेंगे। विष्णु गुप्ता नागपुर से आते हैं, सवाल पूछेंगे पोडियम नंबर एक से।
हेलो देवेंद्र जी नमस्कार। मैं नागपुर से विष्णुगुप्त वैद्य, एक प्राउड वोटर आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी से।
नमस्कार।
सर, मेरा ये मानना है कि हम बोलते हैं कि स्टूडेंट को लीडर बनना चाहिए, पर हमारे ही महाराष्ट्र में लिंगदोह कमीशन के वजह से यूनिवर्सिटी के इलेक्शन में अभी भी नहीं हो रहे, तो आप फ्री क्यों नहीं कर रहे उसको? मैं सर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का भी एक कार्यकर्ता हूं, तो उस नाते आपको यह आह्वान करता हूं सर कि आप इस देश के, इस महाराष्ट्र के युवा प्रधान मुख्यमंत्री हैं, तो उस नाते मेरी ये अपेक्षा है कि आपने ये छात्र इलेक्शन आपने ओपन करना चाहिए, जिसके नजर से हम इस सिस्टम में इन्वॉल्व हो सके और आगे जाकर
Okay ओके okay
Thank you विष्णु,
आगे जाकर हम आपको निर्भर कर सकें।
okay,
आपने बहुत सही बात कही, आपकी बात बिल्कुल योग्य है। हम भी इस राजनीति में नहीं होते अगर स्टूडेंट इलेक्शन नहीं होते। स्टूडेंट इलेक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लोकतंत्र में हमारे विद्यार्थियों की सहभागिता लेते हैं। ये बात ठीक है कि पिछले समय उसमें एक उसका विकृत स्वरूप सामने आया, लेकिन उस विकृति को दूर करके हमने चुनाव शुरू करने चाहिए, इस मत का मैं हूं और निश्चित रूप से इस संदर्भ में हमारी सरकार जल्दी निर्णय करेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। और अगला सवाल पोडियम नंबर तीन, राइट हैंड साइड, सुमित हमारे साथ हैं। सुमित पुणे से ही आते हैं, अपना सवाल पूछेंगे। जल्दी से पोडियम पे पहुंचिए और संक्षेप में अपना सवाल करिए। सुमित।
गुड इवनिंग सर, मेरा क्वेश्चन है कि हमारा एजुकेशन सिस्टम इम्प्रूव करने के लिए आपकी गवर्नमेंट क्या स्टेप्स ले रही है? Thank you.
देखिए, बहुत अच्छी बात आपने कही है। दो चीजें इसमें करने की आवश्यकता है। एक तो हम लोग हमारे एजुकेशन सिस्टम को जब तक स्किल्स के साथ नहीं जोड़ते, आज हमारी अवस्था ऐसी है कि हमारे यहाँ पर हमारे जो कॉलेजेस है या डिग्रियाँ देने का कारखाना बन गए और वहाँ से बाहर निकले हुए व्यक्ति को रोजगार नहीं मिलता। और इसका प्रमुख कारण यह है कि जब तक हम इसको कौशल्य के साथ नहीं जोड़ते तब तक हम रोजगारक्षम युवा नहीं तैयार कर सकते। और इसलिए केंद्र सरकार के साथ अभी मिलकर एक बड़ी अच्छी, अ, म, ब-, स्कीम हम लोगों ने तैयार की है, जिसमें हम लोग एक क्रेडिट सिस्टम शुरू करना चाहते हैं कि जिसके चलते फॉर्मल एजुकेशन से व्यक्ति स्किल्स भी एक्वायर कर सकता है और जो एजुकेशन के बाहर है वो भी स्किल्स एक्वायर कर सकता है, वो एजुकेशन सिस्टम में भी वापस आ सकता है। इस प्रकार की एक व्यवस्था हम खड़ी कर रहे हैं। लेकिन इतना ही कर कर हम लोग नहीं रुकेंगे। तो एक एक्रीडिशन की जो हमारी प्रोसेस है, उस प्रोसेस में अभी हमारी यूनिवर्सिटीज एक्रीडिशन कर रही है, लेकिन केवल यूनिवर्सिटीज का एक्रीडिशन करके नहीं चलेगा, हमको इंडिविजुअल कॉलेजेस तक एक्रीडिशन करना पड़ेगा। जब तक हम लोग ये गुणवत्ता जो है ये कॉलेज लेवल तक नहीं ले जाते तब तक मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वालिटी हम सुधार नहीं पाएंगे। तो ये भी व्यवस्था हम करने वाले हैं। और उससे ज़्यादा महत्व की बात यह है कि जब तक हम कॉलेजेस को ऑटोनॉमी नहीं देंगे, आज ये होता है कि ऑटोनॉमी देने के लिए यूनिवर्सिटीज़ में एक रिजिडिटी मुझे दिखाई पड़ती है और इसलिए मैंने राज्यपाल जी से, चूंकि वो चांसलर है, उनसे भी मेरी बातचीत हुई है और हम ये चाहते हैं कि हम लोग ऐसे लेजिस्लेशंस लाए कि जिसके चलते ऑटोनॉमी, और उसमें ऑटोनॉमी देना इसका मतलब केवल स्वायत्तता देना ऐसा नहीं है, तो उसके साथ-साथ एक क्वालिटी भी हमको इंश्योर करनी पड़ेगी। और आज यहाँ पर माशेलकर जी है, भटकर जी है, माशेलकर जी ने भी इस संदर्भ में कई चीजें हमको कही हुई है, तो ये सारी चीजों का परामर्श लेते हुए क्वालिटी एजुकेशन हम कैसे दे पाए इसके संदर्भ में कई निर्णय हम लोग लेने वाले हैं और आने वाले दिनों में वो निर्णय आपके सामने आएंगे। मैं भी ये मानता हूं कि एजुकेशन की क्वालिटी जब तक हम नहीं सुधारेंगे तब तक मानव संसाधन तैयार नहीं कर पाएंगे।
अगला सवाल पोडियम नंबर एक से तम्हाने हमारे साथ हैं, जुन्नार से अपना सवाल पूछेंगे। छोटा सवाल पूछिए, छोटा जवाब। तम्हाने पोडियम नंबर एक जुन्नार से आते हैं।
Good evening, sir. I come from the birthplace of the great Chhatrapati Shivaji Maharaj, Junnar. My question is, जो किसान हर पूरे जग को अन्नदाता कहलाता है, वो किसान विदर्भ में आज भी आत्महत्या करता है। अगर आप, आप as a CM, what are the preventive measures you taken to prevent suicide of farmers in Vidarbha?
देखिए, अगर हम किसानों की आत्महत्या के बारे में विचार करेंगे तो दो चीजें करना बहुत आवश्यक है। पहली चीज ये है कि हम लोग किसानों को मॉइस्चर सिक्योरिटी दें। आज जहां आत्महत्या हो रही है उस इलाके को आप देखेंगे तो सबसे कम सिंचाई की व्यवस्था वहां पर है। और प्राइम मिनिस्टर 2006 में जब हमारे यहाँ उस आत्महत्याग्रस्त इलाके में आए तो उन्होंने कुछ मेजर्स हमको बताए। एक प्लानिंग कमीशन की टीम आई थी और उसने क्या-क्या करना चाहिए सारी चीजें वहां पर बताई। दुर्दैव से सारे पैकेजेस घोषित हुए लेकिन उनमें से एक भी पैकेज इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। हम लोगों को दो साल में इन सारे इलाकों में चौरासी हजार कुएं खोदने थे। हम 2006 से लेकर 2014 तक केवल बाईस हजार कुएं खोद पाए और वहां पर सिंचाई की व्यवस्था भी हमने नहीं की, कुएं भी हम नहीं दे पाए, बिजली के कनेक्शन भी हम नहीं दे पाए। अब हमने यह तय किया है कि इस महाराष्ट्र के अंदर हम पांच लाख सोलर पंप देने वाले हैं और ये जो सोलर पंप है, ये सोलर पंप का फायदा ये होगा कि इसमें शाश्वत बिजली मिलेगी। इसमें हमने स्कीम ऐसी तैयार की है कि किसानों के ऊपर उसका बड़ा बोझा नहीं पड़ेगा और इन सोलर पंप के कारण वो सिंचाई की व्यवस्था कर पाएगा। और आज एक सिंगल क्रॉप के ऊपर एक, केवल एक क्रॉप वो लेता है और जब वो क्रॉप समाप्त हो जाता है, कभी बारिश होती है, कभी मार्केट गिर जाता है तो उसके ऊपर कर्जा बढ़ते जाता है और इसलिए उसको मल्टी क्रॉपिंग पैटर्न पर हम ले जाना चाहते हैं। और इस दृष्टि से हमने अभी पहला टारगेट विदर्भ में लिया है। और सबसे बड़ी बात हम क्या कर रहे हैं, केवल विदर्भ के लिए नहीं, एक जलयुक्त शिवार ऐसी योजना हमने तैयार की है। और हमने यह तय किया है कि महाराष्ट्र के जो गांव है, इन गांवों को हम सेल्फ सफिशिएंट पानी में बनाएंगे। उसमें कर क्या रहे हैं, तो आज वहां पर पानी के जितने सोर्सेस हैं वो सारे सोर्सेस हम मैप करके वहां पानी की उपलब्धता कितनी है इसका एक वाटर ऑडिट कर रहे हैं। साथ में वहां पर सिंचाई के लिए कितना पानी लगेगा, पीने के लिए कितना पानी लगेगा और गैर सिंचाई के लिए कितना पानी लगेगा, इसका एक ऑडिट हम कर रहे हैं। और इन दोनों की जो गैप है उस गैप को भरने के लिए हम लोग ट्रीटमेंट वहां पर कर रहे हैं। तो ये जलयुक्त शिवार योजना जो हमने लाई है कि जिसमें हमने कॉन्वर्जेंस ऑफ डिफरेंट स्कीम्स और कॉन्वर्जेंस ऑफ कमांड किया हुआ है, जिसके चलते मैं ऐसा मानता हूं कि एक मॉइस्चर सिक्योरिटी हम इस किसान को दे पाएंगे। उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि आज हमारी प्रोडक्टिविटी बहुत लो है। वो प्रोडक्टिविटी अगर हम बढ़ाएंगे तो निश्चित रूप से किसान को आत्महत्या नहीं करनी पड़ेगी। इस संदर्भ में हमारी सरकार ने स्टेप्स उठाए हैं और आने वाले दिनों में आपको उसका रिजल्ट भी दिखाई पड़ेगा।
और अब आखिरी सवाल हम लेंगे। पूजा विजय कुमार अपना सवाल पूछेगी पोडियम नंबर चार से। पोडियम नंबर चार से Pooja Vijay Kumar, right hand side podium.
Hello. Uh, नमस्कार sir, this is Sumit, podium number 3, which, uh, like confusion में वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया.
Okay, okay.
My question for you was, uh, what does Maharashtra government has planned in sports for the youth for next 5 years?
It's a very good question. In fact, uh, uh, the government of Maharashtra, earlier government, uh, enacted a policy, sports policy. We were part of it, and, uh, we pursued, uh, the government that it should come out with the policy. Unfortunately, the policy was announced but never implemented. Now we have, we are creating a mechanism in which this policy will be, uh, not only announced but implemented in letter and spirit. And in the policy, we have, uh, uh, given several options wherein a sports person would be, uh, rewarded, would be benefited, and, uh, to acquire sports as a career. Uh, because right now, uh, our students cannot acquire sports as a career because it does not give him employment. There are so many problems that at, at, the, at, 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 uh, 10th or at, uh, uh, 12th, he has to leave the sports because his parents say that, uh, mm, uh, if you pursue the sports and if you don't pursue the studies, then ultimately you will gain nothing in your life. So a beautiful policy has been made. It is, it needs to be implemented. We are implementing it, and also we are allocating a budget to it so that it can be implemented.